वेल्कम बैक मैं पानी पीती रहती हूँ क्योंकि मुझे पता है कि पानी जिन्दगी है तो आप लोग भी पी है अच्छे डॉक्टर साथ अभी हमार पास टाइम कम है मैंने कॉल्स के लिए ज़रा सा रोका हुआ है क्योंकि आपके लिए और नहीं और बात को एक तो हमारी इंट्रोडक्षन था और आज इंट्रोड़क्शन आपका चार बज़े होने वाला तो वह क्या है चार बज़े मेरा एक फरी लेक्टर होते हैं जो मेरे इंसिट्यूट में होते हैं जो नमबर स्क्रीन पे चल रहा है जो अग्रिस मिल जाएगा जी बिलकॉल आपके और बच जो है ने लोग आ जाते हैं वहां पर फिर आफ कॉस्ट है वहां लेक्ट लें बिल्कुल नॉलिज है और आपके बुक्सें सो भी नालेज लेनी चाहिए जबर्दस किसम की बुक्के हैं और अभी-बी मुझे पता चला यह एक बुक नहीं सेविन बुक्स आपने लिखी है और क्योंकि आप मास्टर लेवल पे हो और आप उसको रीकवर कर सकते हैं बहुत सारी बुक्कों में मैंने कुछ ऐसी एनरजीज पढ़ी है जो नेगेटिव जा रही है बिल्कुल सही है मैं आपको गाइड लाइन करूंगी कि टीवी पे कोई भी आ जाता है चै मैं चैकोई मैं भी एक और बैलिस्ट हूं लेकिन जहां आप देखें कि कोई भी टेंशन पॉइंट्स आपको रिलीस करी हमारे पास आने से तो प्लीज उसको उससे किलिए जरूर करें डॉक्टर से कि ये ऐसा क्यों हुआ कहीं हमारी दवा में काटेजन तो नहीं है कि इदर कोई बैड एनरजी तो नहीं दी जा रही है एक हीलर मैंने देखा है काफी मश्यूर हीलर है मैं किसी को वदनाम करने के लिए या नहीं बेटी हो पहला रेकी का स्टेप किया आपका आगे का औरा उ उसके पास कि भई ये तो और वस्ट हो गया तो आप बोले सेकंड लेवल करें फिर उन्होंने दो और औरे खोले सेवन औरे होते आपको पता है तो तीन औरे आप थर्ड एनरजी पर पैसे दिये जाओं सॉरी डॉक्टर साब जरा प्रोफेशनल लाइन से हटके बात लेकिन अगें जब मैं अपने प्रोग्राम में बोलाती हूं तो मुझे बताएं कि इसके चार्जिस कितने होते जो आप ये जो रिकी ये जो स्पेशल सिखा रहे हैं रिकी का तो कोई चार्जिस हमने लेए बिलकुल फ्री देते हैं और आज जो है ना लेक्टर भी वह फ्री है हमा वाइं डिये क्लास टेता है प्री की ऐूस का तक्राणा के तरा व किर let भी बादर ने कॉछ we second और आप बार से करेंगे तो बहुत महिंगे पढ़ते हैं लेकिन मेरा जोए ना म segurança कोस पर भी अजाते हैं और वो बिजनस पॉइंट उफ यू से वो जगा चला रहा है तो मेरे इसाब से आप एनरजी अपनी भी लॉस्ट करते है जो मैं एक देखे एक आमिल जो खुदा तरस इंसान है और इंसान को एक वजीफा देता है कोई दौा देता है कुछ पर के देता है लेकिन जिस से उसने पैसे लेना शुरू किया आप उसका भी रोजगार है तो अप उसके बैग में पैसे रख जہे जाएं जो उसने बोक्स रखा हुआ है तो वो एक नैचरल क्यूंकि उसका भी रोजगार है उसकी भी फैमेली है, उसका भी गार, अटा और गार वगार, उसको चाहिए, यह बीस अजा ले लिया, पचास अजा ले लिया, आपका यह काम पचास में हो जाएगा, तो मैं यह समझती हूं कि यह आपकी एनरजी लॉस्ट होती है, और मैं आपको एक बात बताओं, कि मैंने जिन्दगी में एक हीलर से जब काम करवाया था, कोई टेंशन जिन्दगी में थे, तो उन्होंने फ्री किया था, वो काम यह हो गया, मैंने अपनी खुशी से जो मुझे देना था, मैंने उनके बाक्स में डाला, जो मेरी हैसियत थी और जो मुझे इसका रिजल्ट मिला, को मैंने दूसरों को वेजना शुरू किया, तो मुझे पता चला किसी से 7,000 लिये जा रहे हैं, किसी से 20,000 लिये जा रहे हैं, तो उनकी हीलिंग उदर खाम नहीं कर देंगे, तो उसमें जो आल काइंड आफरिके, आप यानि ग्रेंड मास्टर कोर्स आपके होता है, दुनिया मैं पता दू कि हम रिटार्डेट बच्चों का इलाज फ्री करते हैं, मुझे ये एनरजी स्पेशली रिटार्डेट बच्चों के लिए, आपको उर्ता करते हैं, और वो इतने गरीब होते हैं, कि आपके पास आई नहीं सकते हैं, तो हम ज़रूर उन पैरिंस को देंगे, यही वज़ा है कि आपके सची दिल से वो जो बात ही निकलते हैं, इतने कॉंफिडेंस हैं, तो यह बात है सारी.